अदिक मास का महिना वो भी सावन का सन्जोग में जान नहीं आपाया। अदिक मास की अमावस्या जब अदिक मास और सावन का मद्य भाद समझ लेना ज़रा बहुत ज्यान देने वाजी बात है। राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला। राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था। कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में सरेसी सो गया। गुड़ने डाक्टर ने बदलना पड़ेंगे का मर्दुख रही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी चिंदगी का दुख हो। जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उतसे जादा तुख तम्यंतियों राज अनल के जीवन में आया। राज सी ठाट भाई ने छोड़ा लिया। पत्मी चली गई। पती दरदर भटका। साप डस लिया। सरीर वेकार हो गया। सड़ता रहा। काला पड़ गया। पत्मी की बाप की साधी होने लगी। साधी होने के बाद भी बाबाने करपा कर दी। अब समझेगा जिसके पास से पूरी सक्था चली गी वेभव चले गया राज चले गया भाई ने सब को छोड़ा कर रख लिया सरीर भी विकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है यार्बॉट नाथ के डसे से सरीर भी दिकार अब उसके ध्यान के अत्मी तम्यंती का है अभटिक रही जल हम तोटा ने कर रही है माद्ण तो बैंध कर दोने ने अपने पति के साथ पीयर कर संकर कैंद्र न तो लोटा इस पर चिल अन्यवेधन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जब के बोलो ज़रा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा घर से चलो तो लोटे के ओपर लोटा हो डवल पर लोटा डवल कब मंजील डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जित्गी के सुप डवल कर देगा पता ही है फड़ाई पता नहीं चलिए और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हांग में तलशो और शिव का मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव माधियों को धार चड़ाए तो याज तो रुआ तमयंति और नल ने नियब बढ़ा गया अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निक संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे धीरे करते करते सावन के पंदरा दिन इंड़र और बीच में मलमास भंस ता इस सास्त्र करता है अधिक मास का अखरी दिन और सावन का महिना पर दिस लग रहा हो तो उस दिन 35 को टीदे वी दे उता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पून नहीं को चालो कर देते हैं पूरा अच्छा चलो तुम लोग या मेन पूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो गोवर्दन कुन जाता है जाते हो आप लोग भंडा सिर्फंधवार नहीं डाइए जा जाना गोजंदी जाना वजंद्वाजनगा फुर्णरदी जाना पूर्य। कर जाना अधिक मास के तीज दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना वापिस चालू स्रावन वापिस चालू होना था दोनों का है जब संजोग होता रहता है अधिक मास का संजोग होता है विराम का दिन होता है होको कथा मेरी पहले महें मर थनये वह 2.00 पांक्ड़ो स्रावन का दिन अधिक मास का परावला-चाया वापिस हो जाता है जब अधिक मास पिराम होगा, सावन पापिस चालू होगा, उस दिन एतिस कोटी देवता है, या कुछ कंधर्व, देवता, पिंतर, सब उस दिन लुटाते हैं, सब खुदा देते हैं, वेभग देते हैं, और उस दिन भूल से भी, अगर एक कनेर का भूल संतर भगवार पर चड़ जाता है, तो जिंदगी का सारा बंदा भवार पर जाता है, एक पुष्प, कनेर देखा है, पंच पुष्प, पुराण की कथा बाची है पहले, उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया था, ये रोड के, चादा तर लोग ये कनेर का जो पूल है, रोड के बीच में लगा पानी गिरता है, तो जमीन पटा पटी जाता है, तर देखा है इसको पक्री भी नहीं खाए, पश्व भी नहीं खाए, पक्ष्प, जानवर भी नहीं खाए, जहरीला, कनेर का फीला पुष्प, भूल बस, आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे, उनको भूल नहीं मिले, शिप जी को समझपित करने के लिए कोई पुष्प नहीं मिला, इनको अंदाजा नहीं है, कि आज अधिक मास का विराम है, आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है, इनको नहीं गयाद था, कि 33 को टी देउत अपना भट्डार कुटाने के लिए तयादे, 33 को टी देउत को रखी, जिस दिन अधिक मास का विराम है, और दूसरे दिन बापिस सामद चलू है, कम से कम संडे को रखना था, रविवार को रखना था, तो लोग जादा आते, बहुसते, हमने सामें लोगों से मतलब नहीं, हमें संजोक से मतलब है, जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा, कनेर का फूल चड़ेगा, उस दिन पाबा मेरा कुबर भंडारी कितना देजाएगा, यह किसी को नहीं मालो, उस दिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे, और उनको क्या मिलेगा, यह अंदाजा नहीं है, उस दिन कावड यातरा का जल भरकर, हमने सीहर से र गरीकर आने पूरियां का जल लेकर, पाबा कवेर भंडारी को 10 km और से 10 km की दुरी पड़ती है, पाबा का बजन करते हुए, नाम जाब करते हुए, तो हाथ में सुंदर या तुम्द्र। कंढ़े पकावड लेलो या हाथ में लेलो, या पघल लेलो, या बजल नहीं अदर फु्ष्प ना मिलने परिजिलोंने देखा मार्गर से जाते जाते इस फुष्प पर ना पच्छी बेट रहा है ना पशु बेट रहा है ना कोई चानदाव। पुष्प रेखा कनेर का पुष्प संभुख था और उठा कर उस दम्यंतिन अपने पती नल को दिया नल ने वो पुष्प देवदी देव महादेव को समर्पित करा हुआ पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को दी देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरी काला बड़ा शरी लोग से लोल पुन्य दिजिए पुश्कर न धिन लिया था वो मापी टिस राजा नल सड़ को का contest ओ सब्हुतावां भिर वेबहवां फिर कीड़ी likely वाञाब या अब दिया किसमें जम के बोलो जिरा देव दिरेव महा देव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे यदिक मास का महिना वो भी सावनत संजोग में ते नहीं आप आए अधिक मास की अमावस्या जब अधिक मास पूनो और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत व्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन आपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में सरेसिस हो गया गड़ने डाक्तर ने प्रेदिया बदलना पड़ेंगे का मर्दुख रही हो तकलीब केसी भी तकलीब केसी भी चिंदगी का दुख हो कैसा विकश्ट हो समझ रहा हो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उतसे ज्यादा दुख तम्यंतियों राजनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर-दर भटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ पा रहा काला बढ़ गया पत्मी की बापकी साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करभा कर ती अब समझेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली गई, वेभव चले गया, राचे चले गया, भाई में सब को छोड़ा के रख लिया, सरीर भी बेकार है, सरीर भी काला पड़ा हुआ है, सड़ रहा है, आरबोड नात के डसे से सरीर भी बेकार है, अब उसके ध्यान दिन, अक्न और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर शंकर के अराधन का इक नियम बना लिया, रोज शिव के मंदिर में, दो लोटा जलका स्पना, अब फिर निवेदन करेंगे, सारे दिन, तुम बाकी के दिनों में जाओ, सारी समस्या का हल, जब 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 के बोलदरा एक पर सावन के महिने में जो लोटा हो, तर से चलो तो जोटे के उपर लोटा हो, डवल, डवल, कब मनजील डवल कर देगा, कब तुमारी आय डवल कर देगा, कब तुमारी जितकी के सुपर डवल कर देगा, पता नहीं चलेगा, पता नहीं चलेगा, और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में, तेहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो, और शिव का मूल इस्मरण, शिरी शिवाए, नमस्तो भ्यम बोलते हुए का देवादि के महादेव को धार चड़ा है, तो याजी, तो, ही थीily나, तंवितहश कोँमिद duża उनने शिव बना गया, अब इनको भालम निकड़ा, कि शालो निकला गया, निकलते निकलते निकलते, निकलते इन अनिम मालम पड़ा, कि मलमास आ गया, और मलमास आया, तो है अधिक मास सावन के महिने में आ गया, संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते, सावन के 15 दिन उदर रे गया, पंगरा दिन उदर रे गया, बीच में मलमास भसा था, इस अधिक मास का पूरा महिना निकला, अमावस्या का दिन आ गया, और इदर साव का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 35 को दीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पूंग लगए पूरा पूंग हुआ अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो गोवरदन कौन जाता है जाते हो अब लोग अब रखिये तो वहां पर अमावस्या फूनिमा को लोग भंडारा चलाते हो चलाते हैं चलाते हैं चलाते हैं आप लोग नहीं कहते हो नहीं कहीं कहीं अ अंने है कौनसी कथा सुम dead un city aअ मैं को ईपासा कीई शिवका उगणी का भगता गया कोई नाजय अज continuar दो उसका मूझ utakर दो आखिन कारण क्या है बड़े बड़े घरों में ब्रह्मन को निमनतन दिया अमावस्या अधिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू स्रावन बापिस चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां देते हैं जब तक बच्चो ज़ने का वापिस हो जाता है जब अधिक्मास होगा सावंद पापिस चलू हो गाइं अगर और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबन नार्पाबबबर पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है पंच पुष्प शु वहाँ पुरान की कथा भाचि ये पहले है और शॉशितरिए थे ज़ेहे लाता है, जेरी लाता हुता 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 है, खाम भी कोछ नहीं आता हुता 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 है तो आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे उनको फूल नहीं मिले शिप जी को समझ पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधीकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 कोटी देवत अपना भड़ात रुटाने के लिए तयाद रहे थे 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 भूल वाइशा हमसे लोग तरहे तो गुरुजी आपने सिहोर की जो कावड यातर रखी वो 16 अगस्त को रखी जिस दिन अधीकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावन किसी को नहीं मालोगा उतिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उतिन कावड यात्रा का जल भरकर हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर यह आपको भी दिवेदान है जो जो फिरी हो जो के पास समय हो और जिसने दास्ति है वाजन करते हुए नाम जाब कर देगे में सुंदर आ कावड ले लो या हत्मेलो या पाड़र या जो कच जुए नम्यक्ति नल्कि कत्था करेंगे हैं भूल भश की लिज मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ दया अब उनको पुष्प ना मिला ना मिलने पर इनों ने देखा मारगर से जाते जाते इस पुष्प पर ना पच्छी बेठ रहा है ना पशू बेठ रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा है पुष्प रेखा कनेर क पुष्प सम्भुक था ठीड़ा और उठाकर उस दम्यंती नपने पती नल को दिया नल ने वो पुष्प देव अधिद्यों महादेव को समर्पित करा हुआ पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगह पर जाकर टिक गया तब अशुक सुंदरी ने देवा दिए जो महरे उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिव करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलका जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी रोह से गर्षित शरीर नल का ठीक हो गया और जो बुष्कर ने धन लिया था वो वाप्डिस राजनल को प्राफ्ट पर फिर संपतावान फिर वेभव CRA फिर कीटольदीवान हो गया पिर कीटीवान ओ फिर वेभवां हो गया अब दिया किसमें जंग के बोलो दिरा देव अधिरेव महादेव खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे यदिक मास का महिना वो भी सावनत संजोग में जान नहीं आप है अधिक मास की अमावस्या जब अधिक मास पूनो और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत व्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन आपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो खिड़िनी लीवर जैसा रोग हो सरीर मैसर एसी सो गया गुड़ने डाक्टर ने पहे दिया बदलना पड़ेंगे कमर दुखर ही हो तकलीप कैसी भी तकलीप कैसी भी जिंदगी का तुक हो कैसा विकश्प हो समझ रहा हुँ जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उतसे ज्यादा दुख तम्यंतियों राज नल के जीवर में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर-दर भटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बापी साथी होने लगी साथी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझिएगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली गी वेभू चले गया राजी चले गया भाई ने सब कुछ छोड़ा के रखिया सरीर भी बेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है आरपूर्ट नाथ के डसे से सरीर भी बेकार है अब उसके ध्यान के पत्नी तम्यंती ने कहा है पत्नी कह रही है पत्नी तम्यंती कह रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों और दम्यंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर शंकर के अराधना का इक नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकास पर अब फिर निवे दंग करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बोलो जरा एक लोटा पर अबन के महिने में दो लोटा हो जर से चलो तो जोटे के उपर लोटा हो डवल डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिद्दकी किस्व डवल कर देगा पता ही नद खड़ा पता नहीं चले और मंदिर में जैसे ही प्रभेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादेव को धार चड़ा तो यहाज तुम्यंति और नल ने न चल wahrण निकल गंडिकलतेने को नहीं पर आकि मलमास आ गया और मलमास सावन सावन के मेने में आ जया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा तीरे तीरे सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन पेटिस को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पुन लिए पूरा पूर्ण है अचया चलो तुम लोग यह रहते हो तो गिरलाची जाते हो को बर दम हाभ ड़ा लग वह अवस्य पूर्न को लोग भंडारा हो बंददद दॉना जाएं चलाओं टलाकी मशल old बढ़े बढ़े घरों में ब्रहामन को निमंतन दिया अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू सावन बापिस चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों क कुछ नहीं देते मेहमान जिस दिन जाते हैं 250 रूपियं पज्चों को पत दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का बापिश मंद्य का प्रारम का दिन वापिश हो जाता है जब अधिक मास विराम होगा सावन पापिस चालू होगा उस दिन 33 कोटी देवता या शकंदर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं समधदा देते हैं वेभगो देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो अशन पुष पस्यों वहां बुरान की एक था पाची है बहले उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन करा आया या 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 चाधातर लोग यह कंदर का पूल है ना रोड के बीच में लगा जड़ देखे उन बंड़ के पुछु भी नहीं खाता है पक्षी पहा जहरी लाजता हो कनेर का फीला पुष्प भूल वस आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिप जी को समध्पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का पापिस मिलन है इनको नहीं अधिकमास का भीराम है और दूसरे दिन वापिस सावन चालू है कम से कम संडे को रखना था रविवार को अथा ना था तो लोग ज्यादा आते बहुस है हमने लोगों से मतलब नहीं हमें संजोग से मतलब है जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा करें कूल चड़े गावी जि मेरा कुबिर भंडारी कितना दे जाएगा ये किसी को नहीं मालोगा उतिन लोग आने वाले कावडियाँ को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा ये अंदाजा नहीं है उतिन कावड यात्रा का जल भर कर हमने सीहर से रखी 10 किलो मेटर ये आपको भी दिवेदाने आज जो जो फिरी हो जो के पास समय हो और जिसने जिन्दगी में एकमार कुबरेश्वर बाबा की कावड ना भरी हो को सोला अगस्त दिन गुद्वार रख साए गुद्वार बढ़ना चाहिए सोला अगस्त दिन गुद्वार नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवेर भेटारी को 10 किलो मेटर कुर्सी को और से 10 किलो मेटर की दूरी पढ़ती है पाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हाथ में सुन्दर या तो तुम्हें पकावड ले लो या हाथ में ले लो या बड़न ले लो पाबा को समढ़ती है कि एक कनेर का कुष्प जिन से जो ये तमयंती और नलगी कठा करेंगे नंगे घूलवष अनयास मालू नहींगे की कनेर का कुष्प चड़ दया आप उनको कुष्प ना मिला पुष्प ना मिलने पर इनोयों ने रम्यंतिन अपने पती नल को दिया नल ने वो पुष्प देव दिद्यों महादेव को समर्पित करा हुआ पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगह पर जाकर टिक गया तब अशुक सुंदरी ने देव दिद्यों मह तुझे दिया है यह पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया यह इस्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन एकिस कोड़ी देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलका जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला पड़ा सरी लोग से गर्सित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लि हो गया फिर वे बहुबान हो गया अब यहां किसने जंग के बोलो जड़ा देव अधिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो भी सावन का संजोग में नहीं आप आए अधिक मास की अमावस्या जब अधिक मास पूनो और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत व्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोग हो किड़नी लीवर जेसा रोग हो सरीर मैसरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पएदिया बदलना पड़ेंगे का मर्द भरह यो तकलीम केसी भी तकलीम केसी भी चिंदगी का दुख हो कैसा विकश्ट हो समझ लाँ जितना दुख आपकी जिंदगी में आया होगा उतसे ज्यादा तुक्र तम्यंतियों राजनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साब दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बापी साधी होने लगी साधी होने के आयो चले गया राज चले गया पत्मीयंति ने कहा को अंत्नी कह रही है आत्नी कह रही है ही तामयंती कह रहे हैं शिव की अराधना करते हैं दोनों चलू और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर संकर की अराधना का इकनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकाश बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकि के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल के महिने में दो लोगता हूँ दर से चलो तो दोटे के उपर लोगता हो डवल कब मन्जील डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिंदकी किस्प डवल कर देगा मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादेव को धार चड़ाए तो ही आज तो दमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम निपड़ा कि सालो निकल गया निकलते निकलते इनको निमालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते सावन के पंद्रा दिन इदर रे गए पंद्रा दिन उदर रे गए बीच में मलमास भसा था इस अधिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का निन आगया और इधर सावन के पड़क्रत तो sj ओधना फड़ना थे शिवके पड़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पर बपिस लग रहा हो उस दिन देतिस को दीदेवी देवता भग्वान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पूरा पूर्ण है कि अथि और कि ऊपनी में पूर्ण हेंitel चाहिं तो वहां पर अम आवस्या पूर्णियमाको लोग बंदारा है जलाती हैं करी दिश्चा हैं खूदिया खूदिये के वड़द्दमा अमावस्या पूर्णाम को भंदारा क्यों चलाती हो इनने कौन सी कथा सुन रखी एक पूर्णी मा को बंड़ारकर करो पूर्णी माँ के दिन कोई संकर का भगता कर जाना उनम का एसा युग क्यों मनता है उसका कारन केवल एक श्यू महापुराण की कथा करें है अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू स्रावन बापिस चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन ह होता है तो कत्या देते हैं नहीं जाला में जाते हैं दो सो पानिसो रुपय बच्चों को ते जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारम का दिन वापिस हो जाता है जब अधिक मास विराम होगा सावन वापिस चलू होगा उस दिन एतिस कोटी देवता या शकंदर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबना भगवार पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्प शु महां पुरान की कथा बाची यह पहले है उसमें कानेर के फूल का भी दर्शन करा है जाता ही यह दो कि आता है आती तो पानी गिरता है एक धिमीन पती साहं जाठ सारे के लेकर डेखा है उसको बपर च्पृ भी ने खाया पशु भी ने खाय जानवर भी ने खाया जहरीला कनेर का फीला पुष्प भूल वस आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिप जी को समझ पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अतिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन्द का पापिस मिलन है इन हम से लोग करें गुरुजी आपने सीहोर की जो कावड आतर रखी वो सोला अगस्ता को रखी जिस दिन अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावन चालू है कम से कम संडे को रखना ता रविवार को रखना तो लोग ज्यादा आते हमने सामें लोगों से मतलब न किसी को नहीं मालों कि उतिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उतिन कावड यात्रा का जल भरकर हमने सीहोर से रखी 10 किलो मेटर यह आपको भी निवेदाने आज जो जो फिरी हो जो पास समय हो और जिसने जि सीगोर से 10 किलो मेटर की दूरी पढ़ती है यह अर्वा का वजन करते हुए नाम चाप करते हुए तो हाथ में सुंदर या तो तुन यह पकावड ले लो यहांत में लिए अपश्प चड़ देया अब इनको कुछ को ना मिला पुछ को ना मिला ना मिलने पर इनोंने देखा ना कष्ची बैठ रहा है ना पशू बैठ रहा है ना इसको कोई खा रहा है और कदखे गिर गए नीचे गिरा तो उखीर ऑप शिप अशुक सुंदरी वाली जगा पर पिक गया सवशुक सुन्दरी ने देवादी जो महले उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिवकर्द धेम ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन एकिस कोटी देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवता उने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला पड़ा सरी लोग से गर्सित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया फिर संपदावान फिर वेभावान फिर कीर्दीमान हो गया पिर कीर्दीवान हो गया फिर वेभावान हो गया अब यह किसमें जंक्य बूलो देवदियो महा लेवा खाली ना जाता कोई दर से अधिक मास का महिना वो भी सावन ता संजोग में या नहीं आप है अधिक मास की हमावस्या जब अधिक मास और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पपिस मिला राजा नल की काया जो काली पढ़ गई थी कारपोट नाग के डशने से जो सरीर विगड गया था कैंसर जैसा रोग वो किडिनी लीवर जेसा रोग सरीनमेस अरेसी सोगया गुटने डाक्टर ने पहे दिया पदलना पढ़ेंगे का मर्दों भरही हो तकलीब कैसी भी तकलीब कैसी पे ृजिंदुक्त कैसा विकरश्तु जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उससे जादा दुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राज इसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर भटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्मी की बाप की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझियेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी वेभू चले गया राज चले गया भाई ने सब कुछ छोड़ा के रख लिया सरीर भी डीर क Bowl लगार बेकार पड़ा है, सड रहा बर को गुह जिति अध्यृत को गा यह चने क्ट्नी दन्यांती कर रही है शिव की आराधना करते है, दोनों चलों और दम्यंती पतनी ने अपने पति के साथ बेटकर संकर किया राधना का इकनियम बना लिया, रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना, अब फिर निवेदन करेंगे, सारे दिन, तुम बाकी के दिनों में जाओ, सारी समस्या का हल, जब जम के बोलो जरा एक लोटा, पर सावन के महिने में, दो लोटा, जर से चलो तो जोटे के उपर जोटा हो, डवल, डवल, कब मनजील डवल कर देगा, कब तुमारी आय डवल कर देगा, कब तुमारी जिंदगी के सुपर डवल कर देगा, पता ही है, पता नहीं चलेगा, और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हांक में तलशो और शिव का मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादिद्यों मादयों को धार चड़ाए तो यहाज तो अब इनको माहिन पड़ा कि मल्मास ऑगया और मल्मास पूरा महिना निकला अमावस्या का तिना अगया और इदर सावन लग रहा था इदर अमावस्या पढ़ गई और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्तर करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना बपिस लग रहा हो उस दिन 32 को टी देवी देवता भगान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पुन ने चानो कर देते हैं, पूरा पुन है मत अपना खैंक चलो, तुम लोग या मेंपूरी में रहते हों तो गिष्नाटी जाते हों को वरिदन पुण जाते हैं जाते हों आप लोग शिव आव एवरदा को बनारा चलाती है, तो वह थो personnage खुण ह॥ कि कुछ खिला दो उसका मूझ उटा कर दो आखिता गारन क्या है बड़े-बड़े घरों में ब्रहामन को निमंतर दिया रहता है अमावस्या एपंडी जी आजाना वोजन कर जाना पुर्णीमा एपंडी जी आजाना वोजन कर जाना पुर्णीमा के दिन कथा कर जाना अमावस्या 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 के दिन कथा कर जाना अमा संब्सक्राइड सथीन, हैं जब तक बच्चों बच्चों को कुछ नहीं्त संदिन दीन चाते हैं दो सु पान्सो रुपई बच्चों को दे जाते हैं पशक्याल्न प्रादमास वर्व का न की प्राण का दिन सब्धीन करने और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का फूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबना पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्प शुब्रान की कठाबाची ये बहुत है उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया जाए यह जाधा तर लोग यह कनेर का दूल है ना रोड के बीच में लगा देख एक है इंदेख है तो इसको जांद भर भी निगाता पच्व मी जानवर भी नहीं जहरीला का पीला पुष्ट भूल वस आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे उनको फूल नहीं मिले शिप जी को समझत करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधीकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन्द का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 को टी देऊ था अपना भड़ात रुटाने के लिए तैयाद है कि हम से लोग करें गुरुजी आपने सीहोर की जो कवड यात्र रखी वो सोला अगस्त को रखी जिस दिन अधीकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावन चालू है क लोग जादा आते हमने कामें संजोक से मतलब है जिस दिन पाबा को जल चड़ेगा करेर का खूल चड़ेगा उस दिन पाम मेरा कुपर भंडारी कितना दे जाएगा ये किसी को नहीं माल हो कि गुत इन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिले तुरी पढ़ती एक पनेर का पुषको दिल से नल की बद्धा करें की तुरी बड़ती एक तनेर का फूब वाश्ट मिलने पने देखा मार्ग से जाते जाते मुष्प से जाते इस समर्बित करा हुब पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगह पर जाकर टिक गया तब अशुक सुंदरी ने देवा दिए जो महले उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिव करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवता उन्हें मिलका जब पुन्य दिया नलका सड़ता हुआ क जब दिया वहां अब दिया किसने बोे देव दियो महा देव खाली न जाता तोई दर से तुम्हारे अदिक मास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आप है अदिक मास की अमावस्या जब अदिक मास और सावन का मद्य भाग समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन अपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड गया था गुटने डाक्टर ने पढ़िया बदलना पड़ेंगे का मर्दु भरही तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा विकश्ट हो समझ ना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया हुगा उत्से जादा तुख तम्यंतियों राजन नल के जीवन में आया राज सी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दरदर बठका साब डस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बापी साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझिएगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी वेभव चले गया राज चले गया भाई नैसे सब को छुड़ा के रखिया सरीर ही बिकार है सरीर ही काला पड़ा हुआ है नाद नहीन से सरीर भी बिकार है अब उसके ध्यान गो अत्नी तमयांती ने कहा पत्नी कह रही है, पत्नी दम्यंती कह रही है, शिव की अराधना करते हैं दोनों चलूंगे, और दम्यंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर शंकर की अराधना का इक नियम बना लिया, रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकाश पना, अब फिर निवेदन करेंगे, सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ, सारी समस्या का हल, जब जब के बोलो जब आएक लोटा, पर सावन के महिने में दो लोटा, कर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो, डवल, डवल, कब मनजील डवल कर देगा, कब तुमारी आय डवल कर देगा, कब तुमारी जिंदगी किस्व को डवल कर देगा, पता ही नग खड़ाएक, पता नहीं चलेगा, और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में, पहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो, और शिव का मूल स्मरण, शिरी शिवाए, नमस्तो भ्यम बोलते हुए, देवादिते माधियों को धार चड़ाए, तो ही आज, तो तमयंती और नल ने नियब बना अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निकल गए, निकलते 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 इनको नहीं मालूम पड़ा कि मलमास आ गया, और मलमास आया, और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया, संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते, सावन के पंद्रा दिन इदर रे गए, पंद्रा दिन उदर रे गए, बीच में मलमास फसा था, इस अधिक मास का पूरा महिना निकला, अमावस्या का दिन आ गया, और इदर सावन लग रहा था, इदर अमावस्या पढ़ गए, और दूसरे दिन सावन के पंद्रा दिन पढ़ना थे, और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 32 को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पुरा पुर्ण है एक उसका की पहिए को आहीं आप मे रहते हो तो गि राची जाते हो तो कोवरदन कुन जाता था जाते हो वेप से आव एखे आप दोती तो वहां पर अम्हाश्या फुनमा को लोग भंडा रा चलावinfl Healthy टे जिन a Яुग तो है ज़ते हो और कई altri अमावस्या पुनिमा को बंडारा क्यों चला ते उसका कारण क्या है। अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू स्रावन बापिस चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है। दोसो पानसो रुपे बच्चों को दे जाते हैं। अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारम का दिन वापिस हो जाता है। जब अधिक मास विराम होगा, सावन का वापिस चलू होगा। उस दिन 33 कोटी देवता या शकंदर्व देवता पितर सब उस दिन लुटाते हैं। संपदा देते हैं वेभग देते हैं। और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है। तो जिंदगी का सारवन ना पर पर जाता है। एक पुष्पुर। कनेर देखा है। पुष्पुर्ण की कठवाची है फ़हले। उसमें कनेर के फूल का भिदर्शन कराया था। ये रोड के जातातार लोग ये कनेर का जो फूल रोड के बीच में लगा देखा है। कर जानवर भी निकाता पशु भी निकाता है। जहरी लाजता होता है। पीले कलरगा होता है लंबा, काम भी कुछ नहीं आता, बस वो कनेर का भूल और आती तुपान पानी गिरता है, तो जमीन बटा पड़ी जातरे डेर सारे के, देखे किन देखे, अरे बोलो तो जम के, देखाए न, उसको पक्री भी निखाए, पश्रु भी निखाए, पक्षी को ना मिला, इनको अंदाजा नहीं है, कि आज अधिक मास का भी राम है, आज दूसरे दिन सावन का भापिस मिलन है, इनको नहीं ग्याद था, कि 33 को टी देखे अपना भट्डार को ताने के लिए तैया देखे, 33 को देखे, पूल आज है, हमसे लोग करे तो गुरु जी, आ पहुस्त है, हमने का में लोगों से मतलब नहीं, हमें संजोक से मतलब लेग में, जिस दिन भापा, को जल चड़ेगा, कनयर का फूल चड़ेगा, उस दिन भापा मेरा कुपर भंडारी कितना दे जाएगा, या किसी को नहीं मालूगों, उस दिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उस दिन कावड यात्रा का जल भर कर हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर यह आपको भी दिमेदाने आज जो जो फिरी हो जो उसके पास समय हो और जिसने जिन्दगी में एकमार कुवरेश्वर बाबा की कावड ना भरी हो वो सोला अगस दिन गुद्वार अपसाए गुद्वार बढ़ना चाहिए सोला अगस दो को सुबहा नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवर भेटानी को 10 किलोमेटर कुर्सी और 16 किलोमेटर की दूरी पढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए दो हाथ में सुन्दर या तो तुनी कंद्रे पकावड ले लो या हाथ में ल और रहलोम नहीं है कि कनेर का पुस पचड़ देया अब उनको कुष्प को ना मिला ना मिलने पन McDAY शी जाते इस मुष्प पर ना पक्छी बेठ रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना जान रहा है कोई जान रहा है कeilार्प चक़िजब्ण il पुष्प मुझे दिया है यह पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया यह स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन मनुष्प को देते हैं इसलिए आज तुम पुण दीजिए सब देवतावने मिलका जब पुण दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी रोग से गर्शित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया था वह वापिस राजा नल को प्राप्त हो गया फिर संपदावान फिर वेभवान फिर कीड़तीवान हो गया फिर कीड़तीवान हो गया फिर वेभवान हो गया अब दिया किसने जंक्य बोलो देव दिरेव महा देव खाली ना जाता कोई दर से तुम्हा आए अधिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाए अधिकमास की अमावस्या जब दिकमास और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाजी बात है राजा नल का गया हुआ धन अपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोगो किड़नी लीवर जेसा रोगो सरीर मैस्वरेसी सो गया गुटने डाक्टर ने पहले बदलना पड़ेंगे का मर्द भरहियो तक्लीप केसी भी तक्लीप केसी भी जिंदगी का तूख हो कैसा विकस्ष्ट हो समझ रहा हुँ जितने दुख आपकी जऄ बढ़ दर बड़시고 सारीर मैस तक्लीप कार हो गया रहा जरतता रहा काला पढ़ गया पत्मी की वापकी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपां कर दी अब समझेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली गी वेभाउ चले गया राज़ चले गया भाई ने सब को छोड़ा के रख लिया सरीर भी विकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा आरपुड नाथ के डसे से सरीर भी दिकार है अब उसके ध्यार पत्मी तम्यंती ने कहा है आप मयंती कह रही है यदि फुई कि अराभणा करते हैं तोनो तंो और तम्यंती पत्मी ने अपने पती के साथ विए कर संकर के अराभणा क्हिकिनयम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलका स्पनद अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जम जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा कर से चलो तो जोटे के उपर लोटा हो डवल डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा पता ही नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हांक में तलशो और शिव का मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादिद्यों माधियों को धार चड़ा दो याज तुम्यंति और नल ने नियम बना गया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गया निकलते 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 इनको ने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते सावन के सावन के पंदरा दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन अधिस को टीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पूंदर पूरा पूंदर अच्छा चलो तुम लोग यहां मेन पूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो गोवर्दन कौन कौन जाता है जाते हो आप लोग आप रखिये तो पंदर पूंदर शाली के कि बोटन रायां कहिए है कोई संकर का भगता ऊपाशा ना रहेन उसको कुछ खिला दो, उसका मुझूटा करा दो, आखिक कारण क्या है, बड़े-बड़े घरों में ब्रहामन को निमनतर दिया यह था है, अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं, अमावस्या का दिन था, दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू, सावन बापिस चलू होना था, दोनों का जब संजोग होता है, सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है, विराम का दिन होता है, आपको कथा में भी पहले कहा, महमान तुमारे यहार रहते हैं, जब तक ब 500 रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का पापिस मत्य का प्रारम का दिन पापिस हो जाता है जब अधिक मास विराम होगा सावन पापिस चलू होगा उस दिन एधिस कोटी देवता है या उचकंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सब वदा देते हैं वेभव देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संतर भगवाद पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारवन ना पर जाता है कि एक ठुष्ठ कनेर देखा है अंच पुस्भशूमा पुराण की कथा भाची यह पहले है उसमें कनेर के खूल का विदर्शन कराया या यह विदर्शन कराया यह यह रोड के चाधा तर लोग यह कनेर का जो पूल रोड के बीचमें लगादेगे अगे उसको जानवर मीं आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिपजी को समझ्पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावंद का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 स्कोटी देवत अपना भंडात होताने के लिए तैयाद रहे हैं अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावंद चालू है कम से कम संडे को रखना था रविवार को रखना था तो लोग जादा आते हमने का में लोगों से मतलब नहीं हमें संजोग से मतलब है जिस कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उस दिन कावड यात्रा का जल भरकर हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर यह आपको भी दिवेदाने आज जो जो किरी हो जो के पास समय हो और जिसने जिंदगी में एकमार कुबरेश्वर बाबा की कावड ना भ कावड गृतारी को तस किलोमेटर तुर्सी हो और से 10 किलोमेटर की तुरी पढ़ती है बाबा का पाजण करते हुए नामचाप करते हुए तो आद में सुंदर या को तुम ने पकावड लो या हाथमे लेडो या बातन लेलो थावा को सबढ़ती है कानेर का पुश्प ना मिलने पदिलों ने देखा मर्गस जाते जाते इस चुफ पर ना पत्गी बेट रहा है ना पशू बेट रहा है ना इसको देवादी जो महाने उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिवकत यह पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया यह स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए गर्सी तशरीर नल का ठीक हो गया और जो मुष्कर ने धन लिया था वह बापिस राचनल को प्राप्त हो गया फिर संपतावान फिर यह वह वाँवान फिर कीर्दीवन हो गया फिर यह वह बहुंआ हो गया अप्या किसने जंग के बोलो जिरा देव अधिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे यदिक मास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आप है अधिक मास की अमावस्या जब अधिक मास और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत व्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन आपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में सरेसिस हो गया गुड़ने डाक्टर ने पैदिया बदलना पड़ेंगे का मर्दुख रही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का दुख हो कैसा विकष्ट हो समझ रहा हो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उतसे जादा दुख तमयंतियों राजनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बापी साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझ येगा जिसके पास से पूरी सत्ता च शरीर भी पेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है तो अब उसके ध्यान के अत्मी कह रही है अंत्नी दम्यंती कर रही है शिव की अरादना करते हैं दोनों चानूं और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेट कर संकर किया राधना का इक नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलका इस परण अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाक्की के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जब के बोलो जड़ा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा तो लोटे के उपर लोटा हो डवल कब मंजीर डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिद्गी के सुपर डवल कर देगा पता ही नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाये नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवाधिदयो माधियों को धार चाता है तो यह ज तुमेंती और नल नान बना गया अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि mai सालो निकल गाए निकलते निकलते नकलते इनको ने मालूम पड़ा कि मलम आस आ गया और मलम आस आया औरframe अर्व माम Whoa इस अधिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का दिन आ गया और इधर सावन लग रहा था इधर अमावस्या पढ़ गई और दूसरे दिन सावन के पंदरा दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्तर करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो, उस दिन 32 को टी देवी देवता, भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर, अपनी जिंदगी का सारा पुन लिए पूरा पुन है, पूरा पुन है, अच्छा चलो, तुम लोग या मेनपुरी में रहते हो, तो गिराची जाते हो, गो पूरा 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 पूर अमावस्या अधिक मास के 30 दिन हो रहे हैं अमावस्या का दिन था तूसरे दिन सावन का महिना पापीश चलू हो नाथा दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा मेरी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं 200-500 रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारम का दिन वापिस हो जाता है। अधिक मास पिराम होगा सावन वापिस चालू होगा उस दिन 33 कोटी देवता या उच्छकंदर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सब पुदा देते हैं वेभग उठेते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संतर भगवार पर चड़ जाता है तो ज अंच पुषपशु महां पुरान की कठावाची यह पहले है उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया था यह रोड के जादा तर लोग यह कनेर का जो फूल है ना रोड के